Hi guys, welcome back to the channel. Microsoft Office का आज डे एट है, जिसमें हम again top fifty important and selected question को Cover करेंगे जो प्रीवियस ईयर में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो अगर आप Microsoft Office के इन चार टॉपिक पे अच्छी कमांड बनाना चाहते हैं तो इस Series को ज़रूर फॉलो कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हम सभी क्वेश्चन को जिन्हें प्रैक्टिकल के माध्यम से दिखाया जा सकता है प्रैक्टिकल करके भी देखेंगे, जिससे आपको ये पता चलेगा कि कोई भी काम कैसे किया जाता है। तो विदाउट डिले शुरू करते हैं आज का वीडियो। पिछले वीडियो के एंड में आपको एक क्वेश्चन दिया गया था, पहले हम ये देख लेते हैं। Dash is the best alternative to M S Excel offered by Google Inc. Google Inc के द्वारा ऑफर किया गया ms excel का सबसे अच्छा अल्टरनेटिव कौन सा है? तो राइट आंसर क्या होगा? बी, गूगल सीट्स। इसे आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? तो आपको जाना है क्रोम पे, नाइन मैट्रिक्स पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको गूगल सीट का ऑप्शन मिलता है, इसे एक्सेस कर सकते हैं यहाँ से। पहला क्वेश्चन देखिए आज का, to move to the bottom of a document press. किसी डॉक्यूमेंट के बॉटम में मूव करने के लिए यानी कि जाने के लिए क्या प्रेस करेंगे? तो ऑप्शन दिया गया है ए, बी, सी और डी। राइट आंसर क्या होगा? सी, कंट्रोल की प्लस एंड की प्रेस करके आप किसी डॉक्यूमेंट के बॉटम में जा सकते हैं। तो ये है हमारा डॉक्यूमेंट, इसमें टोटल थ्री पेजेस हैं और अभी हम फर्स्ट पेज पे हैं। जब हम कंट्रोल की के साथ में एंड की प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं डॉक्यूमेंट के बॉटम में आ चुके हैं। Dash is a special view of the presentation which is suitable to be printed and distributed to the audience. बताना है कि इनमें से कौन सा एक स्पेशल व्यू है प्रेजेंटेशन का जो सूटेबल होता है प्रिंटिंग के लिए एंड ऑडियंस को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो राइट आंसर क्या होगा? B, handout. Handout view एक व्यू है पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में, जिसका अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये प्रिंटिंग के लिए एंड ऑडियंस को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए बहुत सूटेबल होता है। कैसे? तो हम आ चुके हैं पावर पॉइंट में, आपको जाना है व्यू टैब में, यहाँ पे मिलता है हैंडआउट मास्टर का ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए तो एक अलग से टैब ओपन होगा हैंडआउट मास्टर के नेम से। तो आप देख सकते हैं एक ही पेज में आपको छः स्लाइड दिखाई दे रही है। आप इसे सेटअप भी कर सकते हैं। देखिए पेज सेटअप का ऑप्शन दिया गया है, आप पेज का ओरिएंटेशन क्या रखना चाहते हैं, स्लाइड का साइज़ क्या होना चाहिए, आप पर पेज कितने स्लाइड को प्रिंट करना चाहते हैं, header, footer, date, page number, so on, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हैं।
In PowerPoint themes could be found under. PowerPoint में थीम्स का ऑप्शन आप कहाँ से फाउंड कर सकते हैं, खोज सकते हैं? तो आंसर क्या होगा? बी, डिज़ाइन टैब। जब आप पावर पॉइंट के डिज़ाइन टैब पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाता है थीम्स का ऑप्शन। यहाँ पे क्लिक करने से मोर थीम्स आ जाएगा, जिसे भी आप इस्तेमाल करना चाहते हैं क्लिक कीजिए और कीजिए। What will be the shortcut key in M S Windows to perform cut operation? M S Windows में आपको कट ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो कौन सी शॉर्टकट की दी गई है? तो आंसर क्या होगा? डी, कंट्रोल प्लस एक्स का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? कट करने के लिए। फिर चाहे आप computer में कहीं पे भी इस्तेमाल करें, ये कट का ही काम करेगा। The valid format of M S Word is, बताना है कि दिए गए ऑप्शन में से ms word का वैलिड फॉर्मेट कौन सा है। तो राइट आंसर क्या होगा? सी, डॉट डी ओ सी। ये वैलिड फॉर्मेट है ms word का। बाकी जो आप तीन देख रहे हैं ये इनवैलिड है। What is the shortcut key to open the font dialog box in M S Word? M S Word में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन करने का शॉर्टकट की क्या है? तो दिया गया है ए, बी, सी और डी। आंसर क्या होगा? बी, कंट्रोल प्लस डी की मदद से आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में फॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन कर सकते हैं। Which of the following keyboard shortcut opens the save as option in MS Word? MS Word में कौन सी keyboard shortcut save as option open करती है? तो आंसर क्या होगा? डी, एफ ट्वेल्व की का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है ms Office में? सेव एज डायलॉग बॉक्स को ओपन करने के लिए। फिर चाहे आप ms word, Excel, PowerPoint किसी में भी काम करते हो, ये सेव एज का ही डायलॉग बॉक्स ओपन करता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे प्रेस कीजिए आप, save as dialog box open हो चुका है। अब जो भी आप अपने फाइल का नेम देना चाहते हैं यहाँ पे फाइल नेम देख करके इसे सेव कर सकते हैं। Under which tab is the watermark button available in MS Word 2016? MS Word 2016 में वाटरमार्क का बटन आपको किस टैब में मिलता है? Home, insert, design, page setup. Answer क्या होगा? सी, डिज़ाइन टैब में आपको वाटरमार्क का ऑप्शन दिया जाता है। इस पे क्लिक करके आप वाटरमार्क लगा सकते हैं। वाटरमार्क टेक्स्ट भी हो सकता है, इमेज भी हो सकता है। हमने डिस्कस किया है, क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है कि वाटरमार्क क्या अप्लाई कर सकते हैं आप, टेक्स्ट या इमेज या दोनों। तो आंसर क्या होगा? दोनों।
What do you call the distance between written text and the edge of a paper? Question का मीनिंग क्या है? रिटन टेक्स्ट और पेपर के किनारे के बीच की जो दूरी होती है, डिस्टेंस होता है, उसे आप क्या कहते हैं? Alignment, ruler line, indent stop, margin. Answer क्या होगा? डी, मार्जिन कहा जाता है। जहाँ से आपका टेक्स्ट स्टार्ट होता है और जहाँ से पेपर शुरू होता है, इन दोनों के बीच में ये जो आप स्पेस देख रहे हैं ना, इसी को कहा जाता है margin. Which of the following is used to change the text color in MS Word document? MS Word document में आपको टेक्स्ट का कलर चेंज करना है तो निम्नलिखित में से आप किसका इस्तेमाल करेंगे? ए, बी, सी या फिर डी? बी, फॉन्ट कलर का। कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पे आपको दिया गया है फॉन्ट कलर का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप अपने सिलेक्टेड सेंटेंस में कलर चेंज कर सकते हैं, जो भी आप करना चाहते हैं यहाँ से। Which of the following tab is used to enable ruler option in MS Word 2010? MS Word 2010 में निम्नलिखित में से कौन सा टैब इनेबल करता है रूलर ऑप्शन को इस्तेमाल करने के लिए? Review, design, page layout, view. Answer क्या होगा? डी, व्यू टैब। तो आपको आना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, व्यू टैब पे क्लिक करना है। देख सकते हैं रूलर का ऑप्शन, इस पे अभी ये अनचेक है, चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं रूलर आ चुका है। Which of the following is not a word processor? बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा वर्ड प्रोसेसर नहीं है। वर्ड पैड क्या है? वर्ड प्रोसेसर है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ये भी वर्ड प्रोसेसर है। Open Office Impress, Open Office Writer. तो राइट आंसर क्या होगा? सी, ओपन ऑफिस इम्प्रेस जो होता है ये लिब्रे ऑफिस का पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है। बाकी जो आप तीनों ऑप्शन देख रहे हैं ये सभी वर्ड प्रोसेसर के एग्जाम्पल हैं। A row is called a dash in relational data model. Relational data model में रो को क्या कहा जाता है? तो आंसर होगा बी, टपल। इसी तरीके से अगर आपसे पूछे कि रिलेशनल डेटा मॉडल में एक कॉलम हेडर को क्या कहा जाता है, तो आंसर क्या होगा? सी, attribute.
Which of the following MS Word features crosses text out by drawing a line through it? Question क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी ms word की फीचर है जो टेक्स्ट को एक लाइन खींचकर काट देती है? दिया गया है subscript, pagination, underline, strike through. Right answer क्या होगा? डी, स्ट्राइक थ्रू का अगर आप इस्तेमाल करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक ऐसा फीचर है जो आपके टेक्स्ट को एक लाइन खींचकर काट देती है। तो यहाँ पे हमने जिस टेक्स्ट को कट करना चाहते हैं स्ट्राइक थ्रू के थ्रू सिलेक्ट किया है। अब आपको क्लिक करना है यहाँ पे, ये है स्ट्राइक थ्रू का ऑप्शन, क्लिक कीजिए तो आप देख सकते हैं आपका जो वर्ड है, टेक्स्ट है, सेंटेंस है, लाइन है, जो भी आप कह सकते हैं, क्रॉस हो चुका है। Which of the following is the shortcut key to undo the last action in MS Word? MS Word में लास्ट एक्शन को अंडू करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल की जाती है? तो आंसर होगा D, control plus Z. Undo काम कैसे करता है? सपोज आपने एक पैराग्राफ लिखा, सिलेक्ट किया और वो पैराग्राफ डिलीट हो गया, तो आप उस पैराग्राफ को वापस कैसे ला सकते हैं? फिर से टाइप करके दूसरा ऑप्शन आपके पास है अंडू करके ला सकते हैं। तो कंट्रोल जेड क्या करता है? लास्ट एक्शन को अंडू करता है। तो यहाँ पे लास्ट एक्शन कौन सा हुआ? आपने पैराग्राफ लिखा, सिलेक्ट किया और पैराग्राफ डिलीट हो गया। तो कंट्रोल जेड प्रेस करेंगे तो लास्ट एक्शन डिलीट होने का हुआ है, तो आपका पैराग्राफ आ जाएगा वापस। When opening a new document in Microsoft Word 2016, the default font size is. Question कह रहा है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में एक न्यू डॉक्यूमेंट जब आप ओपन करते हैं, फॉन्ट का साइज डिफ़ॉल्ट कितना होता है अगर आप कुछ भी चेंजेस नहीं करते हैं तो? राइट आंसर होगा बी 11। तो देख सकते हैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट पे आ चुके हैं, लेकिन फॉन्ट साइज 16 दिया गया है। हमने क्या पढ़ा कि डिफ़ॉल्ट 11 होता है, तो ये 16 क्यों है? क्योंकि इसे हमने चेंज किया है। तो अब एक न्यू डॉक्यूमेंट ओपन करेंगे तो आप देख सकते हैं फॉन्ट साइज डिफ़ॉल्ट 11 आता है। फिर आप इसे अपने अकॉर्डिंग घटा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं।
In MS Word 2019 document, a text string for an email address automatically displays as a hyperlink. Which of the following options do we need to select to remove this link? Question क्या पूछ रहा है? MS Word 2019 डॉक्यूमेंट में ईमेल एड्रेस के लिए एक टेक्स्ट स्ट्रिंग ऑटोमेटिक रूप से हाइपरलिंक के रूप में डिस्प्ले होती है। इस लिंक को हटाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा? तो दिया गया है remove hyperlink, edit hyperlink, remove underline, convert to regular text. Right answer is A, remove hyperlink. अब देखते हैं ये काम कैसे करता है। तो जब आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे कोई भी ईमेल एड्रेस टाइप करते हैं ना, तो आप देख सकते हैं ये एक लिंक की तरह दिख रहा है। जब आप इस पे कर्सर ले जाएंगे ना, तो ये शो कर रहा है कि ये एक हाइपरलिंक की तरह है। आप इसमें कंट्रोल की को होल्ड करके क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। आपको यही लिंक हटाना है, नॉर्मल टेक्स्ट की तरह ये दिखाई देना चाहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस पर राइट क्लिक करना है। यहाँ पे मिलता है रिमूव हाइपरलिंक का ऑप्शन, क्लिक करेंगे तो ये नॉर्मल टेक्स्ट की तरह दिखाई देने लगेगा। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। You can select paragraph formatting using option. Paragraph formatting को कहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, किस ऑप्शन का इस्तेमाल करके आप सिलेक्ट कर सकते हैं? दिया गया है view, paragraph, font, margin. Answer क्या होगा? बी, पैराग्राफ। कैसे करना है? तो ये है हमारा सिलेक्टेड पैराग्राफ। इसमें जो भी फॉर्मेटिंग आप करना चाहते हैं, दिया गया है पैराग्राफ का ऑप्शन, कर सकते हैं आप सेंटर, राइट, जस्टिफाई, स्पेस बढ़ाना चाहते हैं, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है पैराग्राफ फॉर्मेटिंग से related. Which menu contains the option print layout in Windows? Windows में कौन सा मेन्यू प्रिंट लेआउट ऑप्शन कंटेन करता है? Edit menu, file, insert, view. Answer is D, view menu में आपको प्रिंट लेआउट का ऑप्शन मिल जाता है। देख सकते हैं आप। Dash is one of the popularly used database management system और DBMS to create, store and manage database.
बताना है कि इनमें से कौन सा one of the popular database management system या डीबीएमएस है जिसका इस्तेमाल डेटाबेस को क्रिएट, स्टोर और मैनेज करने के लिए किया जाता है। तो आंसर क्या होगा? A, M S Access. Microsoft Access जो है ये एक सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला डीबीएमएस है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है, जिसका इस्तेमाल किया जाता है डेटाबेस को क्रिएट करने के लिए, स्टोर करने के लिए और मैनेज करने के लिए भी। What is the minimum zoom percentage in Microsoft Word respectively? Microsoft Word में मिनिमम जूम परसेंटेज कितना होता है? तो आंसर है ए, टेन परसेंट। आप इसे कैसे चेक करेंगे कि टेन परसेंट है कि नहीं? माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के व्यू टैब में आना है, जूम का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, क्लिक करने से जूम डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है। हम परसेंटेज में लिखेंगे सिक्स हंड्रेड, एंटर प्रेस करते हैं, आपको एक मैसेज आ रहा है, the number must be between ten and five hundred, यानी कि जो भी आप जूम का परसेंटेज रखना चाहते हैं वो नंबर टेन और फाइव हंड्रेड के बीच में होना चाहिए। तो इससे आपको क्या पता चलता है कि मिनिमम टेन, टेन परसेंट होता है और मैक्सिमम फाइव हंड्रेड, दोनों याद रखना है। The point at which the flow of text in a document moves to the top of a new page. Question कह रहा है वो पॉइंट जिस पर किसी डॉक्यूमेंट में टेक्स्ट का फ्लो एक नए पेज के टॉप पर जाता है क्या कहलाता है? Page insert, page break, page format, all of the above. Answer होगा बी, पेज ब्रेक कहते हैं। कैसे ये काम करता है? तो यहाँ से अगर आप अपने पेज को ब्रेक करना चाहते हैं, कर्सर रखिए और आप चाहते हैं कि ये जो यहाँ से लाइन है ये नेक्स्ट पेज के, यानी कि जो न्यू पेज हमारा होगा उसके टॉप में आपको दिखना चाहिए। तो पेज ब्रेक का शॉर्टकट क्या होता है? कंट्रोल इंटर। तो आप देख सकते हैं सेकेंड पेज पे आ चुका है। Dash is the key to exit from Excel. Excel से आपको एग्जिट करना है, बाहर निकलना है, तो कौन सी की इस्तेमाल होगी? अल्ट प्लस एफ फोर। कैसे ये काम करता है? एक्सेल सीट पे हम आ गए हैं, alt plus F four press करते हैं, आपको डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है, पूछ रहा है कि जो भी आपने चेंजेस किया है वर्कबुक वन में, क्या आप इसे सेव करना चाहते हैं या नहीं। हम करते हैं डोंट सेव. तो आप देख सकते हैं एक्सेल की फाइल जो है बंद हो चुकी है।
To insert cells, rows और columns dash the keyboard shortcut is. बताना है कि रो, कॉलम या सेल को इंसर्ट करने का कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, ए, बी, सी और डी। आंसर क्या होगा? B, control shift plus sign. कैसे ये काम करता है? तो जहाँ पे भी आप रो इंसर्ट करना चाहते हैं सिलेक्ट कीजिए। तो हम चाहते हैं कि हमारा जो रो इंसर्ट हो नेहा के जस्ट ऊपर होना चाहिए। आप प्रेस करेंगे कीबोर्ड में कंट्रोल शिफ्ट प्लस, देख सकते हैं आप रो इंसर्ट हो चुका है। इसी तरीके से आप जहाँ पे भी कॉलम इंसर्ट करना चाहते हैं इस तरीके से सिलेक्ट करना है, कंट्रोल शिफ्ट प्लस साइन पे क्लिक कीजिए तो कॉलम इंसर्ट हो चुका है। तो इस तरीके से ये शॉर्टकट की काम करती है। Which of the following features is used to count the number of pages, words, characters, paragraphs and lines in a Word document? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक वर्ड डॉक्यूमेंट में निम्नलिखित में से कौन सा फीचर इस्तेमाल होता है किसी वर्ड को काउंट करने के लिए, नंबर ऑफ पेजेस को काउंट करने के लिए, करेक्टर्स को काउंट करने के लिए, पैराग्राफ्स एंड लाइंस को काउंट करने के लिए? तो आंसर क्या होगा? सी, वर्ड काउंट नाम का एक फीचर आपको ms word के रिव्यू टैब में यहाँ पे मिलता है। जब आप इस पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं इसका नेम है वर्ड काउंट, लेकिन ये वर्ड के साथ-साथ number of pages, characters, without space, with space, paragraphs, lines, ये सारी चीज़ें आपको काउंट करके देता है। तो बहुत ही कमाल का फीचर है। What is the default number of lines to drop for drop cap? Drop cap के लिए, ड्रॉप करने के लिए लाइन के डिफ़ॉल्ट नंबर क्या है? तो आंसर होगा ए थ्री। थ्री आपको डिफ़ॉल्ट दिया गया है। चलिए इसे समझते हैं। तो आपको आना है ms word के इंसर्ट टैब में मिल जाता है ड्रॉप कैप का ऑप्शन। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो ड्रॉप पे देखेंगे तो देख सकते हैं थ्री लाइन डिफ़ॉल्ट में है, इस तरीके से ये दिखता है। अगर आप इसे मार्जिन पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं ये जो हमारा पहला वर्ड होता है ये इस तरीके से दिखाई देता है। अब आपको क्लिक करना है ड्रॉप कैप ऑप्शन पे, चेक करना है कि डिफ़ॉल्ट कितना लाइन दिया गया है। तो देख सकते हैं थ्री है जो डिफ़ॉल्ट सेटिंग है।
What is the maximum number of lines you can set for a drop cap? अब आपको क्या बताना है कि ड्रॉप कैप के लिए मैक्सिमम नंबर ऑफ लाइंस आप कितना सेट कर सकते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा? ए टेन। कैसे? तो फिर से वही काम आपको करना है, इंसर्ट में आना है, ड्रॉप कैप पे क्लिक करना है, डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। हम यहाँ पे लाइंस टू ड्रॉप के लिए फिफ्टीन लिख देते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। मैसेज क्या आ रहा है? The number must be between one and ten, यानी कि आप इस नंबर को मिनिमम वन कर सकते हैं, मैक्सिमम टेन कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट पूछता है तो वो थ्री होता है। In dash view you can see all the slides in a presentation concurrently. इनमें से किस व्यू में आप प्रेजेंटेशन की सभी स्लाइड को एक साथ देख सकते हैं? आंसर क्या होगा? डी, स्लाइड सॉर्टर व्यू। ये प्रेजेंटेशन का ऐसा व्यू है जिसमें आप सभी स्लाइड को एक साथ देख सकते हैं। करना क्या है, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के व्यू टैब में आना है, क्लिक करना है स्लाइड सॉर्टर पे, तो आपकी जितनी भी स्लाइड है सब एक ही पेज पे आपको दिखाई देती है। Dash is the shortcut key to delete cells, rows और कॉलम्स। हमने सेल, रो और कॉलम को इंसर्ट करने सीखा है, अब आपको डिलीट करना है तो कौन सी शॉर्टकट की इस्तेमाल करेंगे? तो यहाँ पे भी आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं। आंसर क्या होगा? ए, कंट्रोल माइनस साइन। कैसे करना है? तो जिस भी रो या कॉलम को डिलीट करना चाहते हैं सेलेक्ट करना है, देन आपको कीबोर्ड में कंट्रोल की के साथ में माइनस की को प्रेस करना है। तो देख सकते हैं आपका कॉलम डिलीट हो गया है। इसी तरीके से इस रो को डिलीट करना चाहते हैं, सेलेक्ट करेंगे कंट्रोल माइनस, तो हमारा रो भी डिलीट हो गया। Right clicking something in Excel, जब आप एक्सेल में राइट क्लिक करते हैं तो क्या होता है? दिया गया है ए, बी, सी और डी। आप सभी को रीड कीजिए, देन आपको बताना है कि राइट आंसर क्या होगा। राइट आंसर डी होगा।
Opens a shortcut menu listing everything you can do to the object. यानी कि जब आप एक्सेल में राइट क्लिक करते हैं तो एक शॉर्टकट मेन्यू ओपन होता है जिसमें वो सब कुछ दिया रहता है जो आप एक ऑब्जेक्ट पे करना चाहते हैं। कैसे? तो देख सकते हैं यहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे तो एक लिस्ट ओपन होती है जहाँ से सारी फीचर आपको cut, copy, insert, delete, clear सारी चीज़ें दी गई है। आप जो भी करना चाहते हैं यहाँ से कर सकते हैं। Which is used to minimize the current workbook in MS Excel. MS Excel में करेंट वर्कबुक यानी कि आप जिस वर्कबुक पे काम कर रहे हैं उसे मिनिमाइज करना है तो कौन सा ऑप्शन आप इस्तेमाल करेंगे? तो आंसर होगा सी, कंट्रोल प्लस एफ नाइन की। तो देखते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे हम आ चुके हैं। कंट्रोल प्लस एफ नाइन जैसे ही प्रेस किया तो देख सकते हैं आप एक्सेल का जो विंडो है वो मिनिमाइज हो चुका है। While selecting multiple worksheets in Excel, the following key must also be used when clicking the sheet tab. Excel में आप मल्टीपल वर्कशीट को सिलेक्ट करते समय निम्नलिखित में से किस की को साथ में प्रेस करते हैं जब आप सीट टैब को सिलेक्ट करते हैं? इंसर्ट की, एस्केप की, शिफ्ट की, कंट्रोल की। तो आंसर क्या होगा? डी, कंट्रोल की का इस्तेमाल किया जाता है। कैसे ये वर्क करता है तो देख सकते हैं यहाँ पे सीट वन, सीट टू, थ्री, फोर दिया गया है। सीट वन जो है ये सिलेक्टेड है क्योंकि आप इसे देख पा रहे हैं। अब आपको सीट वन के साथ में और सीट को सिलेक्ट करना है तो क्या करना होगा, कंट्रोल की को होल्ड करके रखिए, जिस जिस सीट को सिलेक्ट करना चाहते हैं उस पर क्लिक कीजिए इस तरीके से देख सकते हैं। तो एक से ज़्यादा वर्कशीट को सिलेक्ट करने के लिए आपको कंट्रोल की को प्रेस करके रखना पड़ता है। जिस जिस सीट को सिलेक्ट करना चाहते हैं उस पर क्लिक करते रहिए। If a word is typed that is not in MS Word's dictionary, a wavy underline appears below the word. What is the color of the underline that appears in this situation? Question कह रहा है यदि कोई वर्ड टाइप किया गया जो ms word के डिक्शनरी में नहीं है तो वर्ड के नीचे एक वेवी अंडरलाइन दिखाई देती है। इस सिचुएशन में दिखाई देने वाली अंडरलाइन का कलर क्या है आपको ये बताना है। Blue, red, green, black. Answer क्या होगा?
बी, रेड कलर की एक वेवी अंडरलाइन आपको डिस्प्ले होती है। कैसे? तो देख सकते हैं कई सारे यहाँ पे वर्ड टाइप है जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के डिक्शनरी में नहीं है, तो रेड वेवी अंडरलाइन आ रही है। यही क्वेश्चन का मीनिंग था। अगर आप स्पेलिंग भी मिस्टेक करते हैं तो भी एक रेड वेवी लाइन आती है। अगर आप किसी पैराग्राफ में एक ही वर्ड को दो बार रिपीट करते हैं तो भी रेड कलर की लाइन आती है। तो क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से पूछ सकता है। The operation of combining two cells into a single cells in Excel is referred to as. Excel में आपको दो सेल को एक सेल में कंबाइन करना है तो कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? बी, मर्ज सेल्स का। तो यहाँ पे हम सिलेक्ट करते हैं दो सेल को, अब इसे एक में मर्ज कर देते हैं। तो देख सकते हैं दो सेल जो था ये सिंगल सेल में कंबाइन हो गया है। इसी को कहा जाता है merge operation. What do you press to enter the current date in a cell? किसी भी सेल में करेंट डेट को एंटर करने के लिए क्या प्रेस किया जाता है? तो आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या फिर D. A, control plus semi colon. कैसे ये काम करता है? तो यहाँ पे हम करेंट डेट यानी कि आज का डेट इंसर्ट करना चाहते हैं तो आप सिस्टम में देख सकते हैं seven seven two thousand twenty three है। तो control plus semi colon, control key plus semi colon की को प्रेस कीजिए तो देख सकते हैं आज का डेट इंसर्ट हो चुका है। कितने ही आसानी से आप शॉर्टकट की का इस्तेमाल करके किसी भी काम को कर सकते हैं और अपने टाइम को सेव कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, what do you press to enter the current time in a cell. अब आपको सेल में क्या करना है, करेंट टाइम एंटर करना है। तो इसके लिए क्या प्रेस करेंगे? B, control plus shift plus colon. कैसे? तो देख सकते हैं करेंट टाइम हम इंसर्ट करेंगे यानी कि आज का इस वक्त का टाइम क्या है। तो सिस्टम में कितना दिखा रहा है, सिक्स नाइन। तो हम प्रेस करते हैं control shift colon, control shift colon. देख सकते हैं सिस्टम में अभी का टाइम इंसर्ट हो चुका है। Dash is the shortcut key to move to the next worksheet. Next worksheet में मूव करने का शॉर्टकट की क्या है? तो आंसर क्या होगा? A, control plus page down. ये कैसे काम करता है? तो देख सकते हैं कई सारी वर्कशीट यहाँ पे ओपन है। अभी हम वर्कशीट वन पे हैं, प्रेस करते हैं कंट्रोल प्लस पेज डाउन तो देख सकते हैं सीट टू में आप आ चुके हैं। इसी तरीके से फिर से प्रेस करेंगे तो सीट थ्री में आ जाएंगे।
Dash is the shortcut key to move to the previous worksheet. अब आपको प्रीवियस वर्कशीट में मूव करना है, यानी कि पिछली वाली वर्कशीट जो थी, शॉर्टकट की कौन सी इस्तेमाल होगी, कंट्रोल प्लस पेज अप। तो करते हैं, अभी हम सीट थ्री में हैं, टू में जाना चाहते हैं कंट्रोल प्लस पेज अप, वन में जाना चाहते हैं कंट्रोल प्लस पेज अप। इस तरीके से आप बैक भी जा सकते हैं और नेक्स्ट भी जा सकते हैं। How to change the slide, how to change the order of slides in presentation. Presentation में स्लाइड्स के ऑर्डर को कैसे चेंज कर सकते हैं, तो दिया गया है ए, बी, सी और डी। सभी को आप अच्छे से रीड करेंगे, समझेंगे। हम आपको डायरेक्ट आंसर बताते हैं ताकि आपका टाइम सेव हो। B is correct. On slide sorter view click on the slide and drag to required position. आपको क्या करना है, प्रेजेंटेशन के स्लाइड सॉर्टर व्यू पे क्लिक करना है, तो आपकी सारी स्लाइड जो होती है आपको एक ही स्क्रीन पे दिखाई देती है। अब आप इसके ऑर्डर को चेंज करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं ए के बाद बी आएगा, लेकिन यहाँ पे सी है, तो आपको इसे सिलेक्ट करके ड्रैग कर देना है इस तरीके से। अब आप यहाँ पे भी कर सकते हैं, डी के बाद ई आना चाहिए लेकिन यहाँ पे एफ है, तो इसी तरीके से आप ड्रैग करके कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 44 देखिए, in Microsoft PowerPoint to create a PowerPoint presentation from a template. क्या कह रहा है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में टेम्पलेट से पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन क्रिएट करना है, तो आप किस पे क्लिक करेंगे, ए, बी, सी या फिर D. A, click file, new, select the presentations tab and choose a template. करके देखते हैं, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे आ चुके हैं, फाइल पे क्लिक करेंगे, देन आपको न्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे मिलता है प्रेजेंटेशंस का टैब, इस पे क्लिक कीजिए। कई सारे टेम्पलेट यहाँ पे दिए गए हैं, जिसे भी आप इस्तेमाल करना चाहते हैं प्रेजेंटेशन बनाने के लिए कर सकते हैं। Which of the following will not advance the slides in a slide show view? निम्नलिखित में से कौन स्लाइड शो व्यू में स्लाइड को आगे नहीं बढ़ाएगा? दिया गया है ए एस्केप की, एंटर की, space bar, mouse button. Answer क्या होगा? ए एस्केप की। कैसे ये काम करता है? तो हम पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे आ चुके हैं, एफ फाइव का इस्तेमाल करके स्लाइड शो करेंगे। आप प्रेस करते हैं एस्केप की, तो आप देख सकते हैं आपका स्लाइड शो जो था वो स्टॉप हो चुका है, एस्केप की ने इसे आगे नहीं बढ़ने दिया।
In slide show view the movement that you see when one slide changes to another is called a. Slide show view में जब एक स्लाइड दूसरी स्लाइड में चेंज होती है यानी कि बदलती है तो आपको जो मूवमेंट यानी कि हलचल दिखाई देती है उसे क्या कहा जाता है? तो आंसर क्या होगा? ए, ट्रांजिशन। ट्रांजिशन आप अपने स्लाइड के लिए कहाँ से सेट कर सकते हैं? तो पावर पॉइंट में ट्रांजिशन का एक सेपरेट टैब दिया गया है, ये सभी ट्रांजिशन के टाइप है। यहाँ से आप मोर ट्रांजिशन देख सकते हैं। तो जो भी ट्रांजिशन आप अपने स्लाइड में इस्तेमाल करना चाहते हैं कर सकते हैं, आपकी स्लाइड बिल्कुल उसी तरीके से मूवमेंट करती है। You want to set such that when you type Baisakh and drag the fill handle, Excel should produce Jeth, Ashadh and so on. What will you set to affect that? आप ऐसा सेट करना चाहते हैं कि जब आप बैसाख टाइप करें और फील हैंडल को ड्रैग करें तो एक्सेल को जेठ, आषाढ़ इत्यादि का प्रोडक्शन करना चाहिए यानी कि प्रोड्यूस करना चाहिए। तो इस इफेक्ट को आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? तो आंसर होगा डी, फील सीरीज़ की मदद से। फॉर एग्जाम्पल हम एक्सेल में आते हैं और यहाँ पे टाइप करते हैं जैन। तो ये जो आप प्लस का सिंबल यहाँ पे देख रहे हैं, इस पे क्लिक करने नीचे की ओर ड्रैग करना है और छोड़ देना है। तो आप क्या देख रहे हैं, जैन के बाद फैब, मार्च, अप्रैल एक्सेट्रा आ गया है। In MS PowerPoint presentation the designs regulate the layout and formatting for the slide. These are commonly known as. MS PowerPoint presentation में डिज़ाइन स्लाइड के लिए लेआउट और फॉर्मेटिंग को कंट्रोल करते हैं। इन्हें आमतौर पर किन नामों से जाना जाता है? तो आंसर क्या होगा? सी, टेम्पलेट्स। टेम्पलेट्स का अगर आप इस्तेमाल करके किसी भी प्रेजेंटेशन को क्रिएट करते हैं तो ये स्लाइड का जो भी लेआउट फॉर्मेटिंग होता है सारे चीज़ों को कंट्रोल करता है। Which option in PowerPoint allows to carry slides from one computer to another? एक computer से दूसरे computer में स्लाइड्स को ले जाने के लिए पावर पॉइंट का कौन सा ऑप्शन आपको इनेबल बनाता है? तो आंसर होगा C, pack and go. Question number 50 देखिए, which key should you use to indent the first paragraph of your report? अपने रिपोर्ट के पहले पैराग्राफ को आप इंडेंट किसकी मदद से बना सकते हैं? टैब की, रिटर्न की, स्पेस बार की, शिफ्ट की। आंसर क्या होगा? ए, टैब की। कैसे काम करेगा? तो हम अपने रिपोर्ट पे आ चुके हैं, पहले पैराग्राफ को हमने सेलेक्ट कर लिया, अब प्रेस करते हैं टैब की, तो देख सकते हैं आपका पैराग्राफ इंडेंट हो रहा है। तो इस तरीके से आप टैब की का भी इस्तेमाल करके पैराग्राफ को इंडेंट कर सकते हैं। और एक क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट में लिख के बताना है, dash is the keyboard shortcut key to insert auto sum. Auto sum insert करने का कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? दिया गया है अल्ट, यानी कि केवल अल्ट की को प्रेस करके कर सकते हैं। Alt equal, alt plus, alt minus. Right answer क्या होगा कमेंट में लिख के बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। इसी तरीके का और वीडियोस देखने के लिए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा।